नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त काम्या। दोस्तों क्या आप जानते हैं जीवित शरीर पानी में डूबता है लेकिन मृत शरीर पानी में तैरता है। कई बार आपने फिल्मों में ऐसा देखा होगा कि जब कोई व्यक्ति पानी में डूबकर मर जाता है तो कुछ समय बाद उसकी लाश पानी की सतह पर आ जाती है, लेकिन कभी आपने सोचा है ऐसा क्यों होता है? तो दोस्तों इस वीडियो में हम इस बारे में जानेंगे। दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो subscribe कर ले। मैं हमेशा नए नए टॉपिक पर वीडियो बनाती रहती हूँ। दोस्तों क्यों तैरती है लाश जबकि जिंदा इंसान डूब जाता है? इस प्रश्न को समझने के लिए हमें पहले ये समझना होगा कि जिस चीज का घनत्व, जिसे हम अंग्रेजी में density कहते हैं, ज्यादा होता है वह चीज पानी में आसानी से डूब जाती है। डूबते समय हमारे शरीर का घनत्व पानी के घनत्व से ज्यादा होता है, जिसकी वजह से जीवित शरीर पानी में नीचे की ओर डूबने लगते हैं। जब कोई व्यक्ति डूबता है तो उसके फेफड़ों में काफी पानी चला जाता है, जिसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। शुरू में लाश पानी में नीचे डूब रही होती है, लेकिन जैसे ही शरीर सड़ना शुरू हो जाता है और उसमें से गैस निकलनी शुरू हो जाती है तो लाश पानी में ऊपर की सतह की ओर आ जाती है। ऐसा बॉयंसी के कारण होता है। जब कोई मरता है तो उसके शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली काम करना बंद कर देती है और शरीर का वातावरण भी स्थिर नहीं रहता, जिससे धीरे धीरे शरीर के अपघटन, जिसे हम अंग्रेजी में डिकम्पोजिशन कहते हैं, की प्रक्रिया शुरू हो जाती है, जिसमें शरीर के अंदर और बाहर बैक्टीरिया शरीर के कोशिकाओं और ऊतकों को तोड़ना शुरू कर देते हैं। इस शरीर को पुट्रेफैक्शन भी कहा जाता है, जो कि भौतिक, रासायनिक और जैविक प्रक्रियाओं की श्रृंखला होती है। शरीर के मरने के साथ ही इसमें मौजूद बैक्टीरिया भी नष्ट नहीं हो जाते। ये बैक्टीरिया शरीर के विभिन्न हिस्सों में मौजूद शुगर प्रोटीन का उपभोग करते हैं और गैसों जैसे मीथेन, अमोनिया, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन को शरीर से बाहर निकालते हैं। जैसे जैसे शरीर सड़ना और सूजना शुरू हो जाता है, एक नई गैस विकसित होती है, जिससे आखिरकार लाश ऊपर की ओर आती है। शरीर का वॉल्यूम बढ़ता है लेकिन बॉडी का वजन नहीं, जिससे लाश को तैरने में आसानी होती है। मृत शरीर का घनत्व पानी से ज्यादा होने के कारण यह पानी में नीचे डूब जाता है। जब पानी के नीचे हमारे मृत शरीर में गैसें बनती है जो कि पानी से हल्की होती है। ये बॉडी के घनत्व को कम कर देती है। कुछ समय बाद लाश का घनत्व पानी के घनत्व की तुलना में हल्का हो जाता है, जिससे मृत शरीर पानी की सतह में तैरने लग जाता है। पानी में डूबने के बाद पानी की सतह तक आने में बॉडी को कुछ दो से तीन घंटे, दिन या हफ्ता भी लग सकता है। दोस्तों, हमें आशा है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। कृपया अपने बहुमूल्य सुझाव देकर हमें यह बताने का कष्ट करें कि जीवन सूत्र को और भी ज्यादा बेहतर कैसे बनाया जा सकता है। आपके सुझाव इस चैनल को और भी अधिक उद्देश्यपूर्ण और सफल बनाने में सहायक होंगे। Thanks for watching.